नमस्कार दोस्तों मैं बजरंगी पांडे और आप देख रहे हैं हुश्यारपुर ने दोस्तों हुश्यारपुर के चार युवाओं ने जिनमें की दो बेटियां भी समिली थे हैं और दो बेटे भी हैं उन्होंने कल पी-स की नयदिस की जो प्रिक्षा किलियर करके हमारे हुश्यारपुर को गुर्वानवित कर दिया है आए उनसे बाचित करके जानते हैं कि किस प्रकार की अंथक प्रयासों के बाद उन्होंने अपने मुकाम को हासिल किया और किस तरह मैसूस कर रहे हैं वो अपने लक्ष को ह वासिल करके लगातार बने रही है आप हुशारपुर न्यूज के साथ अगर बहुत बहुत स्वागत आपका थैंक यू मैं हुशारपुर न्यूज के सारे श्रोताओं को धन्यवाद देता हूं सबसे पहले मैं चाहूंगा कि जो दर्सक की समय आपको देख रहे हैं आप उन्हें अपना परिचे दे मेरा नाम प्रभजो सिंग भटी है जी और मैं हुशारपुर में आप सर जिस प्रकार से आपने PCS की जो प्रिक्षा क्लियर की है किस प्रकार का अनुभब इस समय आपको महसूस हो रहा है जबकि लगातार आपके परिवारिक जैन और आपके रिष्टेदार आपको बधाईयां देने के लिए मतलब मतलब लाभुक नजर आ रहा है मैं काफी खुश हूँ और अपने घर वालों के चाहरे पर सारी खुशी देखकर मेरे को खुद को काफी गरव महसूस हो रहा है और इस काम्याभी के पीछे किसका श्रे रहा, किसका अंतुख प्रियास रहा है पूरे परिवार का हमारे का और मेरे सारे जो टीचर थे मेरे दोस्त मित्र सारे हमारे सारे सहपार्थी जो भी और इवन कॉलीक्स हमारे सबका एक राष्ट्री हित में सवाल सर आपसे बनता है क्योंकि आप नव नुक्ति जैज हमारे देश को मिलेंगे कि आज की समय में जो कहा जा रहा कि सविधान को कोड से बचाने की जरूरत है और कोड से खुद को बचाने की जरूरत है, तो एक जज के तौर पर आपकी जो भूमिक बहुत बहुत स्वागत आपका मैं हुशारपुर न्यूस वालों को बदाई देता हूं और मैं पूरे गरब के साथ कह सकता हूं कि जो मेरे बेटे ने मकाम हासल किया है वो हर एक जुवा जो है वो करें आज हम यह भी देख रहे हैं कि जो यूवा है वो माँवाब की बात को नहीं सुन रहे नहीं मान रहे है या यूवा उस सवस्था में आ चुक्याइль से यह सवाल तक कर देते हैं कि आखिर आपने मेरे लिए क्या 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 परंतु आपको बहुत से नाकेबल सेकडों की तदाद में बरकी करोडों की तदाद में जो पैरंट्स हैं या फिर जो बच्चे हैं वो आपको फोलो करेंगे सर क्या संदे सुन के लिए देखो मैं कहता हूँ कि जैसा हमारा बेटा है प्रवजोत बटी उस लाइक हर एक बेड़ा हो और हर एक बच्चा जो है अपने माता पिता के इतना अग्याखरी हो हमने अपने पूरी कोशिश की है कि इसे अच्छे संसकार दें और अच्छी एजुकेशन दें और यही बात है कि यह काम जाओ को है यदि बच्चों को सफल बनाना हो तो उसमें माता पिता की क्या मुख्य भूमिकाई होती है माता पिता को चाहिए कर अच्छा स्थिक्षा दें और सबसे ज्यादा जो है बो उनसे यह है कि बच्चे को आगया करीम बनाएब बच्चे को चंगी एजुकेशन दे और उसके जो है इंटरेस्ट के मतावक जो इसको एजुकेशन देनी चाहिए बहुत बहुत स्वागत आपका भी है तो मैं चाहूँगा कि आप हमारे दर्सकों को बतलाएं एक मा के तौर पर आप कैसा महसूस कर रहे हैं इस समय जब बेटी ने इतना बड़ा मुकाम हासल किया मेरे को बहुत खुशी हो रही है कि बेरे बेटे ने जे मुकाम हासल किया तो मैं उस प्रभु का शुक्री आदा करती हूँ तो क्योंकि उस प्रभु की वज़ा से ही जे बेटा मेरा इस मुकाम पर पहुंचा है एक मा के तौूर पे आप पुरे संदेश पुरे राष्टर को क्या संदेश देना चाहेंगे कि वो भी माँ आपकी परकार से आपकी तरह से भुमिकाय नवाएं अपने बच्चों को सब्लğ बनाने तो बस मैं तो यही कहना चाती हूँ कि बच्चे अपने पेरेंट्स का कहना माने और उनकी आगया का पालन करें तो बच्चे कभी भी जो है अपने मकाम को खासिल कर सकते हैं मैं एड़ोकेट तर मंदर दादरा पूरी बारवलों अपने अंकल जी कुलदीव सेंग कमल जी सेंग पटी अथे उनना दे प्रवार दे सारे मेंबर प्रभ जोट जी नूँ पूरी बदाई देंदा हैं ते एहे आस करदा हैं ते प्रमात्मा के अरदास करदा हैं कि ए दिन द पूरे परवार नूँ भी बताई देंदा हैं इनना दी एक सिस्टर डॉक्टर है गया एक सिस्टर ललम कीती होई या ते मदर हाउस वाइफ होन दे बावजूद भी एक बच्चे नूँ इत्थो तक मकाम तक पहुंचाना जेड़ाया वो बहुत वड़ी उपलब्दी है ग पूकेट्स दी बार जेड़ी या उनुँ मानया होशारपर वासियान उफ़ा करेया ते असी नाल दी नाल होशारपर नियूज दे जिन्ने भी इश्रोता है गया उन्हादा वी तानवाद कर देया जेड़े इस चैनल नूँ देखके साड़ी गाल सुन देया ते असी आस कर जांगे कि ओवी इस बच्चेतों कुष्ण को सिखन जिने एक टार्गेट बनाया सी गोल बनाया सी अचीव किता आप लोगों का कितना से योग रहा है इनके साथ जब ये अपने प्रामभीक चरण में कुष्ण कुछ जरूर आप से कुछ ते किस परकार से पुरी टीम का य और निश्टा वान तरीकों से आपने उनको संब्लाने के प्रयास किया एक्चुली मेरे पापा भी एड़ोकेट है और इसके पापा भी एड़ोकेट है तो एड़ोकेट फैमिली होना और एड़ोकेट सरांडिंग्स महाल जो है वो बहुत कुछ सुसाइटी में मैंने रखा आता है तो डिसकुशन जो होती है आज कल बुक वर्म के साथ साथ है डिसकुशन मस्ट है तो डिसकुस्क मैटर करते थे कुछ टिप्स इनको हमारे से मिलती थी कुछ टिप्स जो है हम डिसकुस करके अपने सीनियर से पापा इसके पापा और मेरे पापा जो है और काफी सीन एक रिस्पेक्ट और सिंसीरिटी ये दो चीजे थी जिनों ने इसको इस लड़के को आज हश्यारपर के एक मान समान दिया है। मैं आपका धिन्यवाद करता हूँ कि मुझे भी अफसर दिया और इनके साथ में जजज साब के देखिए मैं पंजाब इन्वेस्टी से रिटार्ड प्रोफिसर हूँ और यहां साधवाश्र में इन्वेस्टी जो कैमपस है मैं वैसे तो मेरे से रहने वाला हूँ लेकिन यहा हैं प्राक्टिस करहते हैं और इनके पिता जी तो तब से मेरे संबन्द है मैं आता जाते हो कभी साल शी हमने एक दूबर नहीं यहाँ जब इनका जड़े चाहिए जब पहली बार रह गए थे तो इन्हों ने मैं पुछा मैंने यह देंका यह धिया हटास निरास नही थे औ उनके लिए अमोग छतों तक जिनको जाना है सिधियां उनके लिए अमोग छतों तक जिनको जाना है सितारों उपर है जिनकी दृष्टी उन्हें पता अपना बनाना है तो उंचे बढ़ना है तो आप सितारों पर दृष्टी रखिए जो हैं और कोई साधन जो हैं उस सब प्रियतन वैसा ही रखा और इनका प्रियतन सफल हुआ इसकी मुझे मैं इनको बधाय देता हूं और आपको बधाय देता हूं कि इनका परिच्छे देने का मुझे भी उसर दिया मेरा नाम संगीता भट्टी है और मैंने लोगों की सेवा के लिए कुछ न कुछ न कुछ जरूर मतलब करूं प्रयास और मुझे उससे बहुत खुशी है कि मैं भी इसमें आगे अगे अपना वु कर रही हूं कोशिश परन्तु सरफ भाया के लिए या किसी दीदी के लिए भी कोई जरूर मतलब कि अगर हम किसी न किसी मुकाम तक पहुंचते हैं तो हम जरूर सोसाइटी के लिए कुछ न कुछ उन्हें योगदान देना भी चाहिए और सबको हम देते भी हैं तो यह सब की एक कोशिश होनी भी चाहिए कि सोसाइटी के लिए जरूर कुछ न कुछ किया जा है आपका परिच्छे मैं डॉक्टर सुननंदा भटी प्रभ्जोद भटी की छोटी सिस्टर और मैं उन्हों की इस काम्याभी के लिए बहुत प्राउड फील कर रहे हैं सिरफ आप यह पूरा पूरी फैमिली हम परन्तु आपकी खुशी कुछ अनोखी जो चेहरे से दिखाए दे रही है कितना मतलब अंदर से यह मैसूस हो रहा कि भाइया ने आज बहुत बड़ी काम्याभी आसे बहुत अच्छा लग रहा है इवन उन्हों की डैडिकेशन बहुत थी हार्ड वर्किंग काफी थे और उन्होंने काफी अच्छा स्कोर की है और वो फाइनली अपनी सीट पर उन्होंने सेक्योर की है जुडी शरी में